नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल Global Vyapar में, जहां पे हम डिस्कस करते हैं इंटरनेशनल ट्रेड के बारे में, इंपोर्ट एक्सपोर्ट के बारे में, कस्टम क्लियरेंस के बारे में और बिजनेस के बारे में। आज मैं आप लोगों के लिए फिर से एक ऐसा ऑक्शन लेके आया हूँ जिस ऑक्शन के बारे में मुझे एक तो वीडियो बनाने में बहुत अच्छा लगता है। ये जब ऑक्शन आता है तो मुझे बड़ा एक्साइटमेंट होता है इसके ऊपर वीडियो बनाने में। उतनी ही एक्साइटमेंट आप लोगों को होती है इस वीडियो को देखने में, क्योंकि मुझे पता है कि मेरा लास्ट वाला वीडियो, अ, इसी ऑक्शन के ऊपर था जो वायरल हुआ था। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखेगा। अ, मैं सारी डिटेल आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ इस वीडियो में, तो वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए, चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो बिना टाइम वेस्ट करते हुए सीधा मैं कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ लेके चलता हूँ और दिखाता हूँ कि क्या क्या आइटम इस बार ऑक्शन में आया हुआ है। ये जो ऑक्शन है आपका, अ, दिल्ली एयरपोर्ट का ऑक्शन है। जी हाँ, फिर से दिल्ली एयरपोर्ट में एक और ऑक्शन आया है जो लास्ट टाइम जिसने करवाया था सेलेबी ने। एक्चुअली दिल्ली में, अ, दो अथॉरिटीज़ हैं जो सारा वहाँ का, अ, अ, कार्गो हैंडलिंग देखता है। एक है आपका डीसीएससी, एक है सेल्बी। सेल्बी थोड़ा बड़ा है इसलिए उसके ऑक्शन ज़्यादा फ्रिक्वेंटली होते हैं, डीसीएससी के थोड़े कम होते हैं। तो सेल्बी का फिर से एक ऑक्शन आ चुका है, अ, जिसका इंस्पेक्शन डेट है तेईस नौ और क्लोजिंग डेट भी तेईस नौ है, मतलब एक ही दिन मिलेगा आप लोगों को इंस्पेक्शन करने के लिए। कुछ बहुत सारा आइटम इसमें, कंटेनर जैसा तो होता नहीं है कि बहुत सारी चीज़ें देखनी होती है, इसलिए लोग टाइम पीरियड भी बहुत कम रखते हैं। और बिडिंग की जो डेट है वो है पच्चीस तारीख, ग्यारह बजे शुरू होगी, तीन बजे बंद हो जाएगी। सेलेबी दिल्ली कार्गो टर्मिनल मैनेजमेंट की स्पेलिंग उन्होंने गलत लिखी हुई है, मैनेजमेंट इंडिया प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा कराया जा रहा है आईजीआई एयरपोर्ट में, जहां फर्स्ट टाइम हुआ था। अब, आ, क्या कहते हैं, आप जब छः नंबर गेट से घुसते हैं, अगर आप लोग पहली बार ही जाने वाले हैं तो मैं आप लोगों को बता दूं, अगर आप छः नंबर गेट से घुसेंगे या मेरे ख्याल तीन नंबर गेट से इसकी एंट्री होती है, आ, ऑक्शन वालों की, तो तीन नंबर गेट से घुसते ही आप लोगों को राइट लेना होता है। और किसी भी वहाँ पे बहुत सारे सी एच ए लोग और बहुत सारे ट्रांसपोर्टर घूमते रहते हैं, किसी से भी पूछना है कि मुझे इंपोर्ट की तरफ जाना है। एक होता है एक्सपोर्ट, सेल्बी में एक्चुअली दो पार्ट डिवाइडेड है, एक है एक्सपोर्ट एक है इंपोर्ट। तो आप लोगों को तीन नंबर गेट से घुस के राइट लेना है, सामने एक्सपोर्ट की बिल्डिंग दिख जाएगा आपको, पूरा एक्सपोर्ट का है। वहाँ पे जोन वन में, जोन टू में ये सारा ऑप्शन होता है, किसी से भी आप पूछेंगे तो वो आप लोगों को बता देगा। ठीक है, वहाँ पहुँच गए आप। आइटम क्या क्या है इस बार, मैं जल्दी से आप लोगों को आइटम की तरफ लेके चलता हूँ। देखिए, सेट ऑफ जो सबसे पहला लॉट है, लॉट नंबर एल ओ नहीं L zero double five eight four three, set of video camera, hand held stabiliser with comfort arm vest. ये मेरे ख्याल वो है <clears throat> क्या कहते हैं उसको, गिम्बल होता है ना, गिम्बल। मैंने लास्ट टाइम भी आप लोगों को गिम्बल का दिखाया था, वो जो जियोन का गिम, जियोन ही शायद उस कंपनी का नाम था, उस कंपनी का गिम्बल आया हुआ था। तो वैसे ही कुछ इस बार एक और आया हुआ है। एक्चुअली छः पीसेस हैं इसके, छः पैकेजेस हैं। अब पैकेजेस के अंदर पता नहीं क्या क्या है। उसके बाद का जो है आपका लॉट नंबर एट सिक्स वन लास्ट में, strip of vehicle sealer compound, sealant है किसी तरह का, ये व्हीकल में यूज़ होने वाला। उसके बाद का है आपका लॉट नंबर एट सेवन टू, लास्ट के तीन डिजिट बता रहा हूँ आप लोगों को मैं लॉट के, एट सेवन टू, मेटालिक डोर्स, दो सेट ऑफ डोर्स है विथ हैंडल्स, ठीक है। Lot number eight eight one, set of video conferencing system with accessories, model ये है, मेक ये है, मलेशिया में इसका कंट्री ऑफ ओरिजिन है। तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग सिस्टम हो गया वो जो आपका प्रॉपर जो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में यूज़ होता है, आपका कॉन्फ्रेंसिंग फ़ोन और जो दूसरे इक्विपमेंट्स होते हैं वाले, इससे पहले भी आया हुआ था, क्या पता ये वही दोबारा घूम के आ गया हो। एक्चुअली आप लोगों को ना मैं बता दूं कि जो एयरपोर्ट के ऑक्शन होते हैं ना, मैं हमेशा आप लोगों को फोर्स करता हूं कि आप एयरपोर्ट के ऑक्शन में एक बार ही ज़रूर जाओ, क्योंकि कंटेनर का ऑक्शन कहीं ना कहीं और दूसरे ऑक्शन कहीं ना कहीं एक आप लोगों का एक्सपर्टाइज चाहिए होता है उस चीज़ में, आपको अगर ऑक्शन में बोली लगानी है ना तो इसमें आपको एक्सपर्टाइज नहीं चाहिए होती है। अगर आप लोगों ने एमएसटीसी में रजिस्ट्रेशन करा रखा है और आप लोगों के पास एमएसटीसी का कार्ड और लॉगिन आईडी पासवर्ड है तो आप एयरपोर्ट के ऑक्शन में जाया करो यार। एयरपोर्ट के ऑक्शन में आप लोगों को काम की चीज़ें मिल जाएगी जो आप पर्सनल यूज़ के लिए भी ले सकते हो। और अगर आप लोगों ने एमएसटीसी में अब तक रजिस्ट्रेशन नहीं कराया और जानना चाहते हैं कि किस तरीके से रजिस्ट्रेशन होता है और किस तरीके से सारा प्रोसेस काम करता है, तो मैं आप लोगों को छोटा सा एक बता दूं, जो रजिस्ट्रेशन फीस होती है वो होती है आपकी ग्यारह हज़ार आठ सौ रुपये, which is including G S T, eighteen percent G S T included है इसके अंदर। लाइफ टाइम के लिए आपका वैलिड हो जाता है। ये पैसे देने के बाद आपको एक लॉगिन आईडी पासवर्ड मिलता है और एक कार्ड बन के आता है एमएसटीसी की तरफ से, फिजिकल कार्ड। उस कार्ड को दिखा के आप किसी भी ऑक्शन ऑल ओवर इंडिया में जितने ऑक्शन होते हैं उस ऑक्शन में जा सकते हैं। इसको अप्लाई करने का दो तरीके हैं, आप ऑनलाइन जाके एमएसटीसी की वेबसाइट पे खुद अप्लाई कर सकते हैं और चाहे तो नीचे दिए गए नंबर पे या ऊपर दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हैं और पूछ सकते हैं किस तरीके से ये हम आपकी हेल्प कर सकते हैं। आप अगर हम लोगों से रजिस्ट्रेशन कराते हैं, हम छोटी सी फ़ीस चार्ज करते हैं, उसके बदले में हम आपको एक साल का गाइडेंस भी देते हैं, क्योंकि ये सरकारी चीज़ है और सरकार के साथ जब भी सरकारी किसी ऑर्गेनाइजेशन का आप डील करते हैं, ऑर्गेनाइजेशन के साथ आप डील करते हैं, तो थोड़ा सा ना कॉम्प्लिकेट हो जाती है चीज़ें, थोड़ी सी अटकने की, थोड़ा सा एक एक्सपर्ट आपके साथ में ना होना तो थोड़ा सा मुश्किल होता है चीज़ों को हैंडल करना, क्योंकि एक सरकारी ऑर्गेनाइजेशन में और एक प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन में काफ़ी डिफरेंस होता है, आप लोगों को पता ही है इंडिया में किस तरीके से चीज़ें काम करती हैं। तो आप दिए गए नंबर पे कॉल करिए, पता करिए किस तरीके से हम आपकी हेल्प कर सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो आगे बढ़ते हैं, आगे जो है wooden boxes with velvet lining, ये कुछ वुडन के बॉक्सेस हैं, ठीक है, होगा कुछ। Customise covers made of plastic fibre glass, metal के कवर्स हैं किसी चीज़ के, उन्होंने मेंशन नहीं किया हुआ है। उसके बाद लॉट नंबर 935 ये है roll of metal and fibre net, एक piece number, electric belts of assorted sizes, rolls of flat belt, ये किसी मशीन के पार्ट हैं, अगर आप लोगों को समझ में आता तो आप बोली लगा सकते हैं इस चीज़ के लिए। उसके बाद है lot number 956 ultrasonic flow sensor with stretches dust Optisonic 600 large make. मैं कोशिश करूंगा ये जो मैं आपको आइटम बता रहा हूँ ना, ये साथ साथ मैं आप लोगों को इमेज दिखाता रहूँ जब मैं एडिट करूँगा, तो आप लोगों को इमेज दिखता रहेगा अगर मुझे गूगल पे मिलता है। तो lot number 975 smart POS system with touch screen cum thermal printer with accessories, model make China है आपका, मल्टीप्लग 94 नंबर्स, 12 पैकेजेस, ठीक है, चौरानवे पीसेस हैं और 12 पैकेजेस के अंदर है मेरे ख्याल, ठीक है। Lot number 991 copper mugs of assorted size, copper mugs इससे पहले भी आए हुए थे, मुझे पता नहीं किसी ने उसकी बोली लगाई नहीं या वो गया नहीं, कि सही चीज़ थी वो, छोटा मोटा अगर यार आपके पाँच सौ हज़ार सात सौ रुपये भी बोली लगा के अगर आप लोगों को मिल जाता तो क्या दिक्कत है। और यहाँ पे सेलेबी के ऑक्शन में उतना कॉम्प्लिकेटेड नहीं होता जितना कि आपके आईसीडी के ऑक्शन में होता है। आईसीडी के ऑक्शन में आप लोगों को कंटेनर खाली कराना, डीओ लेना, और सेलेबी कहीं ना कहीं प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन है तो यहाँ की चीज़ें थोड़ी सी जल्दी हो जाती है, तो ये ऑप्शन बढ़िया रहता है। आ, अगला क्या है आपका, Lot number nine nine eight electric extension cord, ठीक है, एक नंबर इलेक्ट्रिक एक्सटेंशन कॉर्ड हो गया। Hundred numbers of readymade garment T shirt sizes of assorted, सौ numbers of fabric caps, दो सौ नंबर्स नाइलॉन प्लास्टिक बैग्स, तीन पैकेजेस के अंदर हैं और ये सारी क्वांटिटी मैंने आपको बताई दी है। Lot number zero zero four, lot number L zero five six zero zero four, ये है आपका ट्वेल्व नंबर्स पॉर क्लेंटिन शीट, ये मेक इटली से आया हुआ है, कुछ मुझे समझ में नहीं आ रहा है ये क्या चीज़ है, मैं आप लोगों को दिखा दूंगा इमेज में, अगर इमेज में ऊपर मेरे को गूगल पे मिल जाएगा तो ठीक है। अगला है आपका lot number zero zero six advertising backlit display panel. अच्छा ये डिस्प्ले पैनल आ गया आप लोगों का, ठीक है, इसके ऊपर बी I S होता है इस वजह से अटक गया होगा। उसके बाद है आपका लॉट नंबर ज़ीरो ज़ीरो सेवन, चार number light lights lighted signalling device, दो number sensorless vector micro AC device model ये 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 हीटर है सेंसर के साथ, electromotor with shaft mounted metallic flexible house hoses and metallic compound of assorted size. किसी मशीन के पार्ट है, अगर आप लोगों को समझ में आता है तो आप जाके देख सकते हैं। Lot number zero double one metallic cabinet of assorted varieties for notifier fire alarm panels. अच्छा ये फायर अलार्म सिस्टम का पार्ट है, एक्सेसरी है, आप इसको भी देख सकते हैं अगर आप अपने फैक्ट्रीज वगैरह में लगाना चाहते हैं, घर पर लगाना चाहते हैं तो ठीक है। उसके बाद क्या है, lot number zero four zero P U sole for footwear of assorted sizes, ठीक है, पी यू सोल है, ये फुटवेयर जो मैन्युफैक्चरर है उनके बहुत काम आने वाला है, ठीक है। उसके बाद लॉट नंबर है zero four one floor rug in soiled condition, condition partially torn, floor rugs हैं, काफ़ी हालत ख़राब है, तो आप जाके देख सकते हैं, स्क्रैप के भाव में मिलता है तो आप ले सकते हैं, ठीक है। उसके बाद है lot number zero four two four rolls of packaging film approx with इतना पैकेजिंग फिल्म है, ठीक है। फिर लॉट नंबर ज़ीरो फोर सिक्स चार number transmission assembly of automobile, एक number broken tail lamp assembly, तो ऑटोमोबाइल के डीलर है उनके काम की चीज़ है ये, ठीक है। उसके बाद lot number zero six one metallic cylindrical thread machine compound parts, ठीक है, मैं क्या ये भी मशीन का कोई पार्ट है। उसके बाद है lot number zero six four roll of coiled metallic strip, ठीक है। Lot number zero seven four pair of escalator steps, escalator के स्टेप्स है तो एस्केलेटर के भी बहुत सारे मैन्युफैक्चरर सदर बाज़ार में, उनके भी बहुत सारी बहुत काम की चीज़ होने वाली है। अगर आप लोग ट्रेडिंग करते हैं, मैन्युफैक्चरिंग करते हैं तो एम एस टी सी में रजिस्ट्रेशन कराओ और वेट करो यार, ऐसा कुछ तो है नहीं कि आपका रजिस्ट्रेशन खत्म हो जाएगा, तो आप वेट करो, आपकी कोई काम की चीज़ आती है आप जाके देखो, अगर काम की चीज़ आती है तो कूड़े के भाव उसको उठा लो, अपने मैन्युफैक्चरिंग में काम लगा लो। अगर आप लोगों को ट्रेडिंग नहीं भी करनी है तो बहुत बढ़िया चीज़ है ये। और आप लोगों ने रजिस्ट्रेशन नहीं कराया तो आप लोगों को पता है कि किस नंबर पे कॉल करना है, तो वो मैं बार बार नहीं बताऊंगा, नहीं तो वो लोग बोलते हैं कि यार आप अपना बस बिजनेस सेल कर रहे हो सेल कर रहे हो, तो मैं बार बार नहीं बताऊंगा। वीडियो में अब तक आप लोग हैं तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर दो। मैं ऑक्शन के अलावा भी और तरह के बिजनेसेस के बारे में इस चैनल पर डिस्कस करता हूँ, अच्छे अच्छे लोगों का इंटरव्यू करता हूँ, तो सब्सक्राइब तो बनता है। तो आगे बढ़ते हैं, लॉट नंबर ज़ीरो सेवन एट Multi controller base station Nokia, ये मेरे ख्याल वो नेटवर्किंग इक्विपमेंट का पार्ट है, थ्री जी फोर जी या फाइव जी जो भी है। फिर अगला है आपका lot number zero eight three set of Bluetooth wireless earphones earbuds with accessories model Infinity. Infinity यानी जे बी एल का है ये, ठीक है। एन ओ सी लाइसेंस रिक्वायर्ड नहीं, डब्ल्यू पी सी लाइसेंस में आपको लगने वाला है, इसी वजह से ये लास्ट टाइम भी नहीं बिका था। मैंने इसका, इस ऑक्शन का एक और पेज है, उस पेज में बहुत सारे स्पीकर्स आए हुए हैं जो मैंने पिछली बार भी देखे थे। तो lot number zero eight three set of Bluetooth wireless earphones earbud accessories model Infinity में, मॉडल इन्फिनिटी यानी मेरे ख्याल जे बी एल का होने वाला, क्योंकि जे बी एल का ही सब ब्रांड है इन्फिनिटी। और ये लास्ट टाइम भी आया हुआ था, इसमें नीचे लिखा है बड़े बड़े बोल्ड लेटर्स में कि N O C required, licence required. मतलब अगर आप इस आइटम को परचेज़ करते हैं, बोली लगाते हैं और आप लोगों को सक्सेसफुल बिडर बन जाते हैं, तो आप लोगों को इस आइटम को लेने से पहले डब्ल्यू पी सी का लाइसेंस प्रोड्यूस करना पड़ेगा, जिसका एक अलग प्रोसीजर है। तो अगर आप वो करना चाहते हैं साठ पीसेस के लिए तो आप ये कर सकते हैं। ये एक्चुअल में बड़ा इन लोगों का टंटा है कि अगर आप लोग दो तीन पीसेस भी ले रहे हैं तो उसमें ये लोग डब्ल्यू पी सी मांग लेते हैं कभी कभी। दो तीन पीसेस के लिए कौन इतना झमेला पालता है, फिर लास्ट में ये स्क्रैप में निकल जाता है, फिर क्या फ़ायदा होता है, मुझे तो समझ में नहीं आता। इन लोगों को ये थोड़ी सी चीज़ें सुधारनी चाहिए। अगर क्वांटिटी बहुत ज़्यादा कम है तो आप इसको यार बिना किसी फर्दर सर्टिफिकेशन के ऑक्शन कर दो। ऑक्शन के बाद भी लोग अगर इतना आ, अपना मत्था पेची करेंगे तो मेरे को तो नहीं लगता कि बहुत फ़ायदे वाली चीज़ होने वाली है। बहुत सारे नेक्स्ट वाले पेज, इसका एक और पेज है इस वाले ऑप्शन का ना, दो पेज है। मैं पहले पेज के बारे में आप लोगों को बताने वाला हूँ, सेकंड पेज में डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप जाके देख लेना। वहाँ पे बहुत सारे ब्लूटूथ स्पीकर्स हैं। पिछली बारी मैंने वीडियो में दिखा भी रखा था, वो सारी चीज़ें घूम के दोबारा आई हुई हैं। पिछली बार इन्होंने लिखा हुआ था बड़े बड़े अक्षरों में कि डब्ल्यू पी सी चाहिए, इस बार इन्होंने लिखा हुआ है N O C licence required. Last में अच्छा W P C non bold में लिखा भी हुआ है इन लोगों ने नीचे। तो ये मुझे तो समझ नहीं आता कि इसका क्या लॉजिक है। दो पीसेस हैं तो दो पीसेस के लिए आप डब्ल्यू पी सी मांग रहे हो, तो कौन दो पीसेस खरीद के एक पीसेस का डब्ल्यू पी सी मॉडल ले जाके मॉडल रजिस्टर कराएगा, ए टी एस सर्टिफिकेट लेगा। तो ये तो मुझे सब कम्प्लीटली इलॉजिकल लगता है। तो ये फिर घूम के अगले ऑप्शन में आ जाती हैं चीज़ें, तो पता नहीं क्या फ़ायदा है इन चीज़ों का। लॉट नंबर ज़ीरो एट सिक्स आपका क्या आइटम है? ट्रांसेंटिव आर डी एच, एरिक्सन के कुछ माइक्रो रेडियो के पार्ट्स हैं, पावर सप्लाई है, ओपन एनक्लोजर है, number of outdoor base bands, ये सारे नेटवर्किंग नेटवर्किंग इक्विपमेंट्स है। टेलीफोनिक जो फोर जी थ्री जी में जो इक्विपमेंट यूज़ होता है ना, ये वो है एरिक्सन के ही brand, Ericsson three G four G वाले इक्विपमेंट्स ही बनाता है, ठीक है। Lot number one nine one, navigation system with display screen for cars, make ये मलेशिया, ठीक है। ये ये सही चीज़ है, इन्होंने ब्लूटूथ स्पीकर में एनओसी मांगी हुई है, बट ये नेविगेशन सिस्टम इसमें बी आई एस लगता है, डिस्प्ले जो कार वगैरह में लगता है, इसमें बी आई एस नहीं मांगा हुआ। ये किस हिसाब से लोग चीज़ों को डिसाइड करते हैं मुझे समझ में नहीं आया आज तक, और मुझे नहीं लगता मैं कभी समझ भी पाऊँगा इस चीज़ को। पता नहीं किस चीज़ के बेस पे ये लोग इन चीज़ों को डिसाइड करते हैं कि कौन से वाले में इनको लाइसेंस लेना है, कौन से वाले में लाइसेंस नहीं लेना है। ये दो पीसेस है, वो छः पीसेस है, कुछ ज़्यादा डिफरेंस तो है नहीं। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Lot number 193 printed material documents आए हुए हैं किसी तरह के पढ़ने लिखने के, अगर आप शौकीन हैं तो जाके ले सकते हैं इस चीज़ को। Lot number 195 T shirts of assorted varieties, two pairs of readymade garment for gents, coat, trouser, pant. कपड़े वपड़े कोई कमी है तो आप जाके इसको ले सकते हैं। बाकी lot number 196 metallic pot tumbler with detachable wooden handle, ये टम्बलर आया हुआ है, ये भी बहुत काम की चीज़ होने वाली है, इसको भी जाके आप लोग देख सकते हैं और बोली लगा सकते हैं। Lot number 115 blower unit with AC coil part make blower unit, कुछ ब्लोअर है किसी तरह का, ये जब तक देखो ना ना पता नहीं लगता। मैं ऐसे मैं पता नहीं किस तरह का ब्लोअर है, मैं अगर गूगल करके डालूंगा भी तब भी कुछ खास पता नहीं लगेगा, पता लगेगा वहाँ जाके कुछ और ही निकल रहा है। Lot number 116 metallic cabinet of assorted sizes variety biomedical medical equipment है। Lot number 123 wooden plank of assorted sizes, wooden के प्लैंक है। फिर lot number 124 machine mounted on trolley base with dust exposed condition mat, काफ़ी बुरी हालत में जो भी है उन्होंने लिखा हुआ है। फिर है आपका lot number 125 metallic hollow cylinder machine component held in a metallic frame, ठीक है, सारे मशीन के पार्ट हैं। फिर आपका lot number 153 set of video conferencing system with accessories model, video conferencing का ही दोबारा से एक, एक और आइटम आ गया है, एक ही पीस है, मतलब पूरा कंप्लीट सेट है इसका। Lot number 164 one number of carry case for tool Jensen, tools Jensen, ये टूल कैरिंग केस है, एक पीस एक डब्बा आया हुआ है इसका। फिर उसके बाद है आपका फिर उसके बाद है आपका lot number 167 20 numbers ethernet LAN PC card Etherlink 2। अच्छा, एक ईथरनेट कार्ड आया हुआ है जो नेटवर्क नेटवर्किंग इक्विपमेंट में काम आता है ईथरनेट, वो सारे सर्वर को जोड़ने के लिए। लॉट नंबर 173 एक numbers carry case for tool junction जो भी है फिर से आ गया। Lot number 189 slot classic without power supply for catalyst. Lot number 269 glass award trophy, अच्छा ट्रॉफीज़ भी आई हुई हैं, डिटेल यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको डिटेल मिल जाएगा। ये जो डिटेल है ना, मैं डिटेल को डिटेल में डिस्कस नहीं करूँगा, आप लोगों को नीचे लिंक दे दूंगा, वहाँ जाके डाउनलोड कर सकते हैं। और डिटेल वाले यहाँ पे क्लिक करेंगे तो सारी डिटेल भी खुल के आ जाएगी। मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। ये मैंने ओपन न्यू टैब कर लिया और ये जो आपका आइटम है ना, अच्छा उसको डाउनलोड करना पड़ेगा, डाउनलोड करके खोल के देख लेना आप लोग, इतना नहीं तो वीडियो लंबा हो जाएगा बहुत ज़्यादा। फिर अगला लॉट है आपका lot number 2271 boxes containing electronic electric component search, electronic item है कोई। फिर लॉट नंबर 227 नहीं 272 2272 mobile phone component spare part of assorted varieties display unit और सिम ट्रे वगैरह सारे, मतलब मोबाइल के जो पार्ट्स होते हैं ना, स्पेयर पार्ट्स वो आए हुए हैं। डिटेल चाहिए तो आप यहाँ पे क्लिक करके सारी डिटेल देख सकते हैं।
आ, मैं आप लोगों को डिटेल दिखाने की कोशिश करता हूँ। आज मोबाइल एक्सेसरी का डिटेल आप लोगों को दिख रहा है। Mobile phone component spare part of assorted varieties, mobile phone spare keypad आया हुआ है आपका, रैक माउंट मॉडल ये ये है, सोलर पैनल्स हैं, small display for electronic equipment devices, फिर PCB assembly, bare PCB, mobile phone components, display of assorted varieties. ये पिछली बारी भी आया हुआ था, मैंने आप लोगों को दिखाया था। अगर मेरे को वीडियो मिल गया तो आप लोगों को दिखता रहेगा स्क्रीन पे, आप लोगों को पता लग जाएगा, आपको जाने की ज़रूरत भी नहीं। अगर आप नहीं जा सकते तो आप मेरे वीडियोस देख के पता लग जाएगा आपको कि क्या एक्चुअल में आइटम, किस तरह का आइटम airport auction में आता है। तो वीडियो में अब तक बने हुए हैं तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मैं बार बार बोल देता हूँ आप लोगों को, करते नहीं हो फिर भी, ठीक है। Eight numbers of speaker make जामो करके है मोबाइल फ़ोन कंपोनेंट्स। तो ये सारा पहले पेज का डिटेल था। ये ऐसा एक और पेज है, उस पेज को आप लोग जाके देख सकते हैं। मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दोनों पेज का लिंक दे दूंगा, ये वाला पेज भी, इसका अगला वाला पेज भी, अगला वाला पेज मैं कवर करूंगा, तो आप लोग खुद ही जाके देख सकते हैं, वहाँ पे सारी डिटेल आप लोगों को मिल जाएगी। तो, तो इस तरह के ऑप्शन, इस तरह की चीज़ें आपको airport auction में आती है। और मेरे वीडियो देख के आपको, मेरे को नहीं लगता कि बहुत ज़्यादा पता लगने वाला है कि किस तरह का आइटम आता है और किस, आपको जब तक उसको वो जाके वहाँ पे फील नहीं करेंगे, हाथ से उठा के देखेंगे नहीं, तो आप लोगों को नहीं पता लगने वाला कि क्या कंडीशन में और क्या है इसकी मार्केट प्राइस होनी चाहिए, क्या मेरे को कितनी इसमें बोली लगानी है। तो ये आज का वीडियो था दोस्तों, मैंने आप लोगों को बता दिया जो अपकमिंग ऑक्शन है जिसकी इंस्पेक्शन डेट है तेईस तारीख की। तो इस ऑक्शन में अगर आप लोगों को पार्ट लेना है, आप लोगों ने एमएसटीसी में कार्ड बना रखा है तो आप लोग जाके देख सकते हैं। अगर आप लोगों ने एमएसटीसी का कार्ड नहीं है, आप लोगों के पास एमएसटीसी का रजिस्ट्रेशन नहीं है, नीचे दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं और पता कर सकते हैं किस तरीके से एमएसटीसी में रजिस्ट्रेशन कराना है, सारा प्रोसेस किस तरीके से काम करता है और किस तरीके से आप खुद को रजिस्टर करा के फ्यूचर ऑक्शन में पार्ट ले सकते हैं। वन टाइम रजिस्ट्रेशन होता है, उसके बाद इंडिया में आपके जितने ऑप्शन होते हैं उन सारे ऑप्शन में आप लाइफ टाइम के लिए पार्ट ले सकते हैं। तो ये वीडियो यहीं पर खत्म करते हैं दोस्तों, मिलते हैं किसी अगले ऑप्शन के साथ, किसी अगले ऑप्शन की वीडियो के साथ। वो लाइव हो सकता है या डिटेल हो सकता है। तो तब तक के लिए thank you so much. Channel को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। Thank you.